गुंजन सिंग ने अपना नाम राघव बताया है और लखी सराई का रहने वाला है और दूसरा जो निर्मल सिंग पवार है वो अपना अच्छुल नाम आसिफ बता रहा है अब वो समस्ति पूर का रहने वाला है एक अप्रातकर्वी जो इस मुढ़ेड में मारा गया है उसका नाम लोग रॉबर्ट उर्फ रैबिट बता रहा है उसके बारे में अभी अन्य इंफॉर्मेशन पता नहीं है अभी इन्होंने भी कहा है कि कहा करने वाला इनको नहीं पता है हम लोग वरिफिकेशन कर रहे हैं और वरिफिकेशन के बाद जब हम लोग उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन पता चल जाएगा तब हम आपको फ़र्दर बताएंगे जो इसमें कुल पांच अभी तक जो बात आई है पांच अपरात कर्मियों की बात आई है जिसमें एक अपरात कर्मी मारा गया दो पकड़ा गया दो फिरार हुए हैं उसके लिए पुलिस तीम उस पर काम कर रही है जल्दी उनको भी हम लोग ग्रेफ में ले लेंगे उनके बा के लिए इंफॉर्मेशन मिलने के विदीन मिनट जो आफिसर इंचार्ज है यहां इंस्पेक्टर पीके सिंग अपने दो कि जवानों के साथ कि स्पॉर्ट पे रश किये और इन्होंने अपने अन्य जवानों को बताया कि कि वहां पहुंचने के लिए लेकिन जब तक और अन्य जवान तयार होते तो कि टाइमिंग का सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप जितना कितना जल्दी पहुंचते हैं कि क्योंकि यहां से सिफ 200-300 मिटर की दूरी पर वह स्पॉर्ट था जहां पर यह घटना हो रहा था तो इन्हों ने अपने हत्यार और अपने दो जवानों को साथ यह दोड़ते वे वहां पहुंचे जब यह स्पॉर्ट पे पहुंचे तो अपरात कर्मी को पता चल गया कि शायद दीचे पुलिस आ रही है वो लोग भागने का प्रयास किया और पुलिस को देखते ही पुलिस पर उसनों ने गोली चलाई जिसके जवाब में आत्म रक्षार्थ पुलिस ने भी अपने फारिंग की जिसमें एक अपरात कर्मी मारा गया है और दो अपरात कर्मियों की गिरिफतारी की गई पुलिस के द्वारा त्वरित कारवाई की गई है जिस टारन से हम लोग इस घटना को रोब पाएं है अभी बहुत ही इनिशियल अनुसंधान शुरू किया गया है इसलिए अभी उस समंद में हम जादा आपके साथ चीजों को शेयर नहीं कर पाएंगे इवन जो इनके नाम हैं इनके पास डिफिरिंट आइडीज मिला है और इनका आइडीज जो मिला है और इनों ne जो अपना नाम बताया है दोनों में काफी फर्क नज़रा रहा है आईडी में इनका जो आईडी में जो इनका नाम है वो एक निर्मल सिंग पवार जो इंदौर मद्द पर्देश के नाम से आईडी है दूसरा आईडी गुंजन कुमार जो राची लालगंज के नाम से आईडी है दोनों का अधार कार्ड इसी नाम से बना हुआ है नाम पूछने पर गुंजन सिंग ने अपना नाम राघव बताया है और लखी सराई का रहने वाला है और दूसरा जो निर्मल सिंग पवार है वो अपना अच्चुल नाम आसिफ बता रहा है अब वो समस्ति पूर करहने वाला है एक अपरातकर्वी जो इस मुढभेड में मारा गया है उसका नाम रोग रॉबर्ट उर्फ रैबिट बता रहा है उसके बारे में अभी अन्य इंफॉर्मेशन पता नहीं है अभी इन्होंने भी कहा है कि कहा करने वाला इनको नहीं पता है हम लोग वरिफिकेशन कर रहे हैं और वरिफिकेशन के बाद जब हम लोग उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन पता चल जाये गा तब हम आपको फर्दर बताएंगे गिजो इसमें कुल पांच अब अभी तक जो बात आई है पांच अपराध कदमियों की बात आई है जिसमें एक अपराध कदमी मारा गया, दो पकडा गया, दो फिरार हुए हैं, उसके लिए पुलिस तीम उस पर काम कर रही है, जल्दी उनको भी हम लोग ग्रिफ्ट में ले मैं लिए हालगि मैं नहीं अ तोटल दो अपरात करूज पकड़े गए हैं एक भीस फीडिक का चलिल और covid महाला किया है साथ कुछ अब अभी तक जो इनिशेल इंफॉर्मेशन है ये पिछले दस दिन से इस इस इलाके में रेकी कर रहे थे अलग अलग जगा ये लोग रह रहे थे धनसार में एक कमरा इनोंने लिया था भाड़े पे जहां ये लोग रह रह रहे थे उसके पुरुवर ये अन्य थानों में भी इनका ठोड़ ठिकाना था धनसार वाली घटना के संबंद में हम लोग जानकारी प्राप इनसे हासिल करने का प्रयास कर रहे हैं अभी बहुत इनिशियल फेज है इस बारे हम डिटेल्स नहीं बताएंगे लेकिन हां धनसार में इनोंने अपना एक घर लिया था जहां ये लोग रुके वे थे और इनो संब्ता है इस समयमें हम लोग अनसांदान कर रहे हैं … इनके पास को तीन आपढत कर्मी थे ये जो और सेमी और ऐपास था जिससे इनों ने इनके पास international numbers के साथ था और दो बाइक था दो बाइक भी हम लोगों ने बरामत किया है दोनों बाइक पे जो नंबर है वो नंबर फरजी लग रहा है क्योंकि इनके जो बैक्स में और भी कई फरजी नंबर पेट बरामत किये गए हैं हो सकता है यहां से चलने के बाद वो केंज कर लेते हैं इसलिए उन्होंने उस तरह का numbers को भी लगा कर रखा है कि numbers यह